यो स्टॉक्स में आपका फिर से स्वागत है और हम हमारे साथ जुड़ रहे हैं CONCOR के चेयरमैन और MD v kalyana rama. आ, कल्याण सर, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि आप बताएं कि आपके नंबर्स आपके नज़रिए में आ, कैसे रहे हैं और ओवरऑल जो वॉल्यूम है और जो रियलाइजेशन है वो किस तरह के रहे हैं।
देखिए, इस क्वार्टर तो कंपनी का सबसे अच्छा हुआ है अभी तक हिस्ट्री में। इस क्वार्टर सिर्फ देखे Q2 सबसे हाईएस्ट है बहुत रेवेन्यू में और पैट में। और Q2 का नंबर्स हैंडलिंग में और ऑरिजिनेटिंग लोडिंग में काफ़ी अच्छा रहा। तो ओवरऑल सिक्स मंथ्स का if I look at compare to last year, तो हैंडलिंग में 21% का ग्रोथ है एंड ऑरिजिनेशन, ऑरिजिनेटिंग लोडिंग में भी 18% ग्रोथ है। इसमें एग्जिम में अराउंड 18% मिला है और डोमेस्टिक में तो लगभग 50% तक मिल रहा है, तो 48% ग्रोथ है। तो दोनों मिलके अच्छा ग्रोथ मिला और टोटल ऑपरेटिंग इनकम में 33% ग्रोथ है in the first six months. तो ये सो ये जो क्वार्टर है Q2 और ये फर्स्ट H1 है ऑफ सिक्स मंथ्स, ये दोनों जो है कंपनी का रिकॉर्ड है। सबसे अभी तक कंपनी का हिस्ट्री में सबसे अच्छा Q2 है, सबसे अच्छा H1 है।
ठीक है कल्याण सर,
और पैट भी जो हम लोग गाइडेंस दिया उसी मुताबिक हम लोग 518 करोड़ का पैट पाया इस छः महीने में और Q2 में भी 240 करोड़ का पैट पाया है। तो ये जो पैट है, ये जो ग्रोथ हम फोरकास्ट दिए हैं 100% बढ़ जाएगा पिछले साल से, उसी रफ्तार में चल रहे हैं।
ठीक, अगर आपके सर डोमेस्टिक मार्केट्स की बात करें तो जो आपकी जो ग्रोथ है, जो स्पेशली एग्जिम डिवीजन की, वो काफ़ी शानदार रही है। आगे आप किस तरह का भविष्य देख रहे हैं और इस बेहतरीन ग्रोथ के पीछे फैक्टर्स कौन से हैं?
देखिए, डोमेस्टिक में अब आगे का भी हमको उम्मीद है ये चलेगा, इस, इस लेवल में ही वॉल्यूम चलेगा। तो ग्रोथ का मुताबिक if we see in the percentage of numbers, because पिछले साल में अक्टूबर से अच्छा सा अप ट्रेंड आया था इंडिया में, सो ग्रोथ परसेंटेज में भी little less compare to the first six months what we have seen 48%, because that depends on the base of the last year. But <coughs> overall numbers will be definitely good. The main reason for ये जो ग्रोथ आने का मुख्य कारण यह है, अभी इंडिया का अंदर जो मैन्युफैक्चरर ट्रेडर्स ये सब जो है कंटेनराइजेशन का फ़ायदा समझने लगा।
कोई गुड्स ओपन में ट्रांसपोर्ट करे, बल्क में ट्रांसपोर्ट करे, ओपन ट्रक्स में, उससे तुलना यदि कंटेनर में ट्रांसपोर्ट करे, उसका जो सेफ्टी है, सिक्योरिटी और मिनिमम डैमेज, ये सब चीज़ जो है, जो फ़ायदा है कंटेनर्स में, वो फ़ायदा आप सबको, काफ़ी लोगों को समझ में आ रहा है। तो more and more people are adopting containerization. इस वजह से इंडिया का ग्रोथ अच्छा है।
ठीक है,
इंडिया में हम लोग का इतना कंटेनराइजेशन जो है थोड़ा लो की में है compare to the western countries. तो अब अब पिकअप करने लगा तो कंटेनराइजेशन का अच्छा ग्रोथ डोमेस्टिक सेक्टर में हम लोग देखेंगे इस साल में, और आगे भी जो है मेरा उम्मीद है ये जो कंटेनराइजेशन का ग्रोथ बना रहेगा।
आपसे ये समझना चाहेंगे कि जो डोमेस्टिक मार्केट है, हमने देखा है कि अब तो इकोनॉमी पूरी तरह से खुल रही है और तमाम जो सेक्टर्स हैं हर जगह से एक ग्रीन सिग्नल्स आने लगे हैं, और डिमांड को आपको कहां से पुश मिल रहा है आपको डोमेस्टिक मार्केट में?
डोमेस्टिक को मतलब सब जगह डिमांड है, अच्छा डिमांड तो हम लोग वेस्टर्न में देख रहा है, गुजरात में, महाराष्ट्र में, because वहाँ का मैन्युफैक्चरिंग ज़्यादा है, वहाँ का <coughs> इसलिए वहाँ डिमांड ज़्यादा है। ईस्टर्न इंडिया में भी डिमांड पिकअप कर रहा है, because जो स्टील का जो इनपुट है, फाउंड्रीज कास्टिंग का इनपुट जो है, steel, sponge iron, pig iron, उसका भी डिमांड बढ़ रहा है, स्टील प्रोडक्ट्स का डिमांड बढ़ रहा है। और जो हम लोग फूड ग्रेन्स को इंपोर्ट करता है बल्क में, वो कंटेनराइज हो रहा है। तो more demand is in western, but eastern also picked up, southern also picked up.
ठीक है, शुक्रिया सर आपका समय देने के लिए।
और food grain movement from northern India is picking up, so there is a demand in north. So overall there is a demand in all the four sides that is actually helping us in you know making a uh, economical movement and giving advantage to the customer.
जी शुक्रिया कल्याण सर हमसे बातचीत करने के लिए और कंपनी के नतीजों के साथ आगे का आउटलुक भी हमसे शेयर करने के लिए।